नमस्कार मित्रों, माता रानी की जय हो। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। मित्रों, आज हम आपको बताएंगे कि सामने वाले की पैरों की मिट्टी और नींबू से किस प्रकार से तांत्रिक कर्म करके, मंत्र तंत्र करके आप किस प्रकार से Vashikaran कर सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं। पर ध्यान रहे, मांस मदिरा का सेवन करके आपको ये विधि नहीं करनी है। और अगर आप विधि करने में असमर्थ हैं और Vashikaran आश्रम से करवाना चाहते हैं तो हमें बेझिझक संपर्क करें, आपकी पूरी सहायता की जाएगी। हमारे संपर्क सूत्र आपकी स्क्रीन पर चल रहे हैं। मित्रों, आज जो हम आपको उपाय बताने जा रहे हैं वो बहुत ही ताकतवर उपाय है। तंत्र मंत्र साधना करके आप सामने वाले की वस्तु से और नींबू से किस प्रकार से ताकतवर Vashikaran कर सकते हैं उसके बारे में बताया जाएगा। ये उपाय आज तक फेल नहीं हुआ है। जैसा हमने बताया है वैसा करें, जीवन भर के लिए आपका प्रेमी आपका गुलाम हो जाएगा। गारंटी है हमारी, Vashikaran होकर रहेगा। सामग्री जिस प्रकार से आप देख पा रहे हो, आपको काला धागा लेना है बड़ा, और ये सूती रेशमी किसी भी प्रकार का ले सकते हो। दो कील लेनी है लोहे की नॉर्मल, जो बाजार में आसानी से आपको मिल जाएगी। सामने वाले के पैरों की मिट्टी वो आपको उठानी है, कैसे भी करके उसका इंतजाम आपको करना है। उसके पैर जहां पर गिरे वहां की मिट्टी आपको ले लेनी है। इसे पगबाधा Vashikaran भी बोला जाता है। एक आपको साफ सुथरा नींबू लेना है। ये चार प्रकार की वस्तुएं आपको एकत्र करनी है। विधि का जो समय रहेगा वो रहेगा किसी भी मंगलवार, गुरुवार, रविवार दिन के समय में। पूरे दिन में आप ये कभी भी कर सकते हो, संध्या काल में नहीं होगा, ध्यान रखना। पूरे दिन में आप ये विधि कभी भी कर सकते हो। स्नान आदि से निवृत्त होकर शुद्ध तन मन के साथ, पूरी श्रद्धा के साथ, पूरे विश्वास के साथ आपको ये विधि शुरू करनी है। तो आपको सर्वप्रथम नींबू को बीच में से काटना है। जैसे बता रखा है उसी प्रकार से आपको करना है। इस नींबू को बीच में से काट लीजिए। इस प्रकार से नींबू को आपको बीच में से काट लेना है और दो भाग इसके कर लेने हैं। उसके पश्चात आपको ये जो आपने पैरों की मिट्टी ली है सामने वाले की, तो आपको कुछ मात्रा में, ज़्यादा मात्रा में नहीं डालकर कुछ मात्रा में आपको नींबू के ऊपर एक भाग पर ये डाल देनी है। ये तंत्र कर्म है, जैसे बता रखा है वैसे करें, आपको बहुत ही पावरफुल रिजल्ट मिलेगा। उसके बाद में आपको इसे वापस से जोड़ देना है। ये इसकी जो पैरों की मिट्टी है सामने वाले को आपको नींबू के अंदर डालनी है और उसके पश्चात कील के माध्यम से इसे आपको अच्छे से पैक कर देना है, अच्छे से आपको इसे जोड़ देना है। ऐसे दो कीलें आपको लगा देनी है इसमें, इस प्रकार से ये दो कीलें आपने लगा दी। अब आप ये जो काला धागा है इसे अच्छे से इसके ऊपर लपेट दोगे और इसे पैक कर दोगे, पूरी तरीके से एकत्र कर दोगे ताकि ये इधर उधर ना हो। काले धागे को अच्छे तरीके से आपको लपेटना है। इसे आपको इस प्रकार से काले धागे से अच्छे तरीके से पैक कर लेना है। ये बहुत ही ताकतवर तंत्र कर्म है, दूर से Vashikaran करने की बहुत ताकतवर विधि है। आपको सिर्फ सामने वाले के पैरों की मिट्टी के आपको उठाना है, उसकी व्यवस्था करनी है और उसके पश्चात आपको उस मिट्टी पर, उस सामने वाले की वस्तु पर अभिमंत्रित कर्म करना है, जिससे बहुत ही पावरफुल Vashikaran होगा। इस प्रकार से करने के बाद आपको इसे सीधे हाथ में लेकर अभिमंत्रित करना है। इसको सीधे हाथ में ले लीजिए, जैसे ही आप इसे पैक करो सीधे हाथ में ले लीजिए और उसके पश्चात आपको एक मंत्र बोलना है, पर ध्यान रखना मंत्र का उच्चारण एकदम सही करना। अगर आप मंत्र का उच्चारण सही नहीं करोगे तो सारा काम आपका बर्बाद हो सकता है। तो मंत्र का उच्चारण भी आपको करके दिखाया जाएगा और मंत्र की पिक्चर भी चलाई जाएगी ताकि आपसे किसी भी प्रकार की गलती ना हो। मंत्र है ओम एम रीम क्लीम चामुंडाई विच्चई नमः, सामने वाले का नाम वश्यम स्वाहा। ओम एम रीम क्लीम चामुंडाई विच्चई नमः, नाम वश्यम स्वाहा। ओम एम रीम क्लीम चामुंडाई विच्चई नमः, नाम वश्यम स्वाहा। ये मंत्र 108 बार बोलकर आपको इसे किसी भी सुनसान जगह पर जाकर इसे जला देना है। चाहे लकड़ियां इकट्ठी करके जलाइए, चाहे कागज इकट्ठे करके जलाइए, इसको आपको अच्छे तरीके से जला देना है और वहां से बिना मुड़े, बिना किसी से बात किए आपको घर पर आ जाना है। बस आपको इतना करना है। यहां तक अगर आपने कर दिया तो आपका काम खत्म हो जाएगा और आपके प्रेमी का काम शुरू हो जाएगा। हमारी गारंटी है Vashikaran होकर रहेगा। उसी दिन जिस दिन आपने इसे जलाया है, ये सारी रश्मियां बिखर जाएंगी और सामने वाले के ऊपर चली जाएंगी। जो भी आपने तंत्र कर्म किया है, जलाते ही सारी रश्मियां उनका निर्माण होगा और वो रश्मियां सामने वाले के ऊपर चली जाएंगी जिसका आपने पैरों की मिट्टी इस्तेमाल की है। वो व्यक्ति पूरी तरीके से आपके वश में हो जाएगा, चाहे वो कितना भी दूर हो आपसे, वो खुद आपको कॉल करेगा, मिलने के लिए तरसेगा। जैसे आप उसके लिए रोते हो वैसे आपके लिए वो रोने लगेगा, आकर्षित हो जाएगा, पूरी तरीके से आपका बन जाएगा। अगर दाम्पत्य जीवन में किसी भी प्रकार की कड़वाहट, आप ये विधि करिए, आपका प्रेमी उम्र भर के लिए आपका बन के रहेगा। माता रानी आपको जरूर सफल करेगी। मित्रों, विधि को लेकर आपके मन में कोई सवाल है या आपसे कोई गलती हो गई है या फिर आप ये विधि आश्रम से करवाना चाहते हैं तो हमें बेझिझक संपर्क करें, आपकी पूरी सहायता की जाएगी। हमारे संपर्क सूत्र आपकी स्क्रीन पर चल रहे हैं। इसी के साथ जय माता दी मित्रों, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए स्क्रीन पर चल रही ज्योतिष से बदले जीवन की पिक्चर को प्रेस करें। आप हमेशा के लिए हमारे साथ जुड़ जाएंगे। जय माता रानी।